हेलो फ्रेंड्स, मैं होगा और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग pm kisan samman nidhi yojana के बारे में बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, pm kisan samman nidhi yojana में बहुत सारे किसान भाई कमेंट कर रहे हैं कि आखिर नए किसान को पैसा कब दिया जाएगा। बहुत सारे किसान भाई जो कमेंट कर रहे हैं कि नए किसान भाई को पैसा कब दिया जाएगा और उनको दो हज़ार रुपये या चार हज़ार रुपये दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नए किसान को पैसा कब दिया जाएगा, क्या चार हज़ार रुपये का किस्त दिया जाएगा, अक्टूबर में दो हज़ार या चार हज़ार रुपये का किस्त मिलेगा, क्या उन लोगों को अक्टूबर में दो हज़ार या चार हज़ार रुपये का किस्त मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे कि अगर आप भी नए किसान हैं तो आपको पैसा कब मिलेगा, पेमेंट आने का प्रोसेस क्या है और आपको अक्टूबर में दो हज़ार रुपये का किस्त मिलेगा या चार हज़ार रुपये का किस्त मिलेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए और अगर आपको pm kisan रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, हम उसका जवाब आपको जरूर देंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक किसान भाई का स्टेटस ओपन कर लेंगे, इसी के माध्यम से आपको समझाएंगे पूरा डिटेल्स में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस किसान भाई का जो है नाम दिया हुआ है, P F M S accepted है, farmer record has been accepted आप देख पा रहे हैं। P F M S response date देख पा रहे हैं बीस आठ दो हज़ार बीस और रजिस्ट्रेशन डेट अठारह आठ दो हज़ार बीस, मतलब अठारह अगस्त को ये रजिस्ट्रेशन कराए थे और इनका P F M S response date जो है बीस आठ को आ गया था। तो ये किसान भाई नए किसान है, तो यहाँ पर इनका वेटिंग फॉर अप्रूवल लिखा हुआ आ रहा है। तो ये किसान भाई जो है बहुत सारे किसान भाई का पेमेंट स्टेटस में अभी वेटिंग फॉर अप्रूवल लिखा हुआ आ रहा है। तो सबसे पहले आपको समझाते हैं कि पेमेंट आने का प्रोसेस क्या है। मेरे पास एक इमेज है, उसी के माध्यम से आपको समझाएंगे। तो इसी के माध्यम से आपको समझाएं, एक इमेज दिया हुआ है कि आपका जो है पेमेंट आता है वो किस प्रोसेस से आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपका जो है pm kisan का जो है स्टेट से वेरीफाई होता है, फिर आपका पी एफ एम एस वेरीफाई करता है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर accepted data is send to P F M S accepting number and typing validation, तो एक्सेप्ट होता है पी एफ एम एस में। फिर list send to block state for final approve, approve होने के बाद जो आता है eligible record available for generation of request of fund transfer R F T. तो यहाँ पर आपका वेटिंग फॉर अप्रूवल पहले आता है, फिर आपका आर एफ टी आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आर एफ टी, फिर आता है आपका आर एफ टी साइंड होने के बाद आपका F T O is generated, मतलब फंड ट्रांसफ़र के लिए ऑर्डर दिया जाता है। पहले आपका लिस्ट देखा जाता है, ब्लॉक को भेजा जाता है, वहाँ पर वेरीफाई होता है, फिर आपका वेटिंग फॉर अप्रूवल आता है। वेटिंग फॉर अप्रूवल आने के बाद आपका जो है आरएफटी आता है, रिक्वेस्ट फंड ट्रांसफ़र, फिर आपका जो है एफटीओ आता है, फंड ट्रांसफ़र ऑर्डर, ऑर्डर दिया जाता है। फिर आपका जो है वहाँ पर D A C F W जो है अप्रूव करता है एफ टी ओ, और फिर आपका जो है पेमेंट भेजा जाता है। Payment is process and the beneficiary list made available in portal. तो जैसे ही आपका पेमेंट आ जाता है, आपका पी pm kisan की बेनिफिशरी लिस्ट में आपका नाम भी आ जाता है कि आपको इतना किस्त मिल चुका है। तो ये पेमेंट आने का प्रोसेस है। सबसे पहले आपका वेरीफाई होता है नया किसान का, स्टेट से यहाँ पर वेरीफाई होता है, फिर आपका P F M S verify होता है, फिर आपका P F M S verify होने के बाद आपका जो वेटिंग फॉर अप्रूवल आता है, फिर आपका आर एफ टी आता है, फिर एफ टी ओ, फिर एफ टी ओ आने के बाद आपका पैसा जो है भेजा जाता है, फिर आपका पेमेंट जो आता है आने के बाद आपके बैंक अकाउंट में आने के बाद आपका जो है बेनिफिशरी लिस्ट बनता है, उसी के माध्यम से आपको जो है पता चल जाता है कि आपको इतना किस्त का पैसा मिला है। तो ये रहा पेमेंट आने का प्रोसेस। तो अगर आपका वेटिंग फॉर अप्रूवल आ रहा है तो उससे आपका आर एफ टी आने में कम से कम दस दिन और एफ टी ओ आने में कम से कम पंद्रह दिन, मतलब पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपका एफ टी ओ आ जाएगा अगर आप वेटिंग फॉर अप्रूवल आ रहा है। और अगर आपका मान लीजिए ब्लैंक आ रहा है तो आपका P F M S verify है तो इससे आने में कम से कम पाँच से दस दिन, फिर इससे पंद्रह दिन एफ टी ओ आने में। तो आपका ये प्रोसेस है पैसा आने का। तो इस प्रोसेस में ही पैसा आपका आता है। तो प्रोसेस में आने में आपको दस से पंद्रह दिन का वेट करना होगा, तभी आपको पैसा मिलेगा, नहीं तो आपको आप जल्दी कीजिएगा तो पर भी आपको पैसा नहीं मिलने वाला है। तो आप वेट कर लीजिए, आपको पैसा ज़रूर मिलेगा। आपका अगर वेटिंग फॉर अप्रूवल आ रहा है तो पंद्रह दिन, और आपका एक्सेप्ट हुआ है ब्लैंक दिख रहा है तो कम से कम पच्चीस दिन आप वेट कर लीजिए, आपको पैसा मिल जाएगा। अब बात आता है कि आपको चार हज़ार रुपये का किस्त मिलेगा कि दो हज़ार रुपये का किस्त। तो बहुत सारे किसान भाई कमेंट कर रहे थे कि हमको चार हज़ार रुपये का किस्त मिलेगा या दो हज़ार रुपये का किस्त। तो अगर आप जुलाई इकतीस जुलाई से पहले रजिस्ट्रेशन किए हैं और आपको अभी तक एक किस्त का पैसा नहीं मिला है तो आपको एक साथ चार हज़ार रुपये का किस्त मिलने वाला है। क्योंकि एक बार नोटिस जारी करके कहा गया था कि जिन जिन किसान भाइयों ने इकतीस जुलाई से पहले जो है रजिस्ट्रेशन कराए हैं, वे सभी किसान भाई जो है अप्रैल का किस्त भी उनको मिलेगा और अगस्त का किस्त भी उनको मिलने वाला है। तो अगर आप इकतीस जुलाई से पहले रजिस्ट्रेशन कराए हैं तो आपको अप्रैल वाला किस्त और जुलाई वाला किस्त दोनों मिला के चार हज़ार रुपये का किस्त मिलेगा। और अगर आप इकतीस जुलाई से बाद रजिस्ट्रेशन कराए हैं तो आपको सिर्फ अगस्त वाला किस्त मिलेगा, दो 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 हज़ार रुपये का किस्त मिलने वाला है। तो आप चेक करके देख लीजिए अपना रजिस्ट्रेशन नंबर क्या बता रहा है और आपका वेरीफाइड डेट क्या बता रहा है, वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना पैसा मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, आ, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स।